Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का एक और न्यू चैप्टर, फ्रेश एंड बेहतरीन चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number seven An Ideal Ruler. ठीक है दोस्तों, तो इस चैप्टर का हम पहला लेक्चर देखने वाले हैं आज के लिए, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। और आपको एक और चीज बताऊं कि चैप्टर का नाम क्या है, आइडियल रूलर। तो आप लोग को थोड़ा सा अंदाजा लगाना है कि हम किस रूलर की बात कर रहे हैं, यानी कि कौन सा ऐसा राजा है। रूलर मतलब क्या होता है, शासक। शासक मतलब जो अपना राज चलाता है, जैसे राजा जिसको हम लोग नॉर्मली बोलते हैं, ठीक है ना, राज करने वाला। तो ऐसा कौन सा आइडियल है, यानी बहुत ही अच्छा कौन सा राजा था यार। ऑब्वियसली यार एक ही नाम जहन में आता है हमारे जब भी हम लोग एक बहुत ही बेहतरीन, शक्तिशाली, दिमागदार, बहुत ही ब्रिलियंट अगर राजा की बात जब भी होगी तो हमारे छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम सबसे पहले सामने आएगा एंड उसी की बात हम लोग इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको बहुत सारी चीज़ हमने ऑलरेडी डिस्कस की थी कि शिवाजी महाराज ने कैसे स्वराज की फाउंडेशन की थी एंड किस प्रकार के उसके अंदर मिनिस्टर्स थे, कैसे कैसे उन्होंने काम किया, ये सभी डिस्कस किया था। और ये चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे शिवाजी महाराज के बारे में थोड़ा सा ही कैसे उन्होंने रूल किया, उस हिसाब से देखेंगे। तो बेसिकली फाउंडेशन जैसे कर लिया, स्वराज का फाउंडेशन जैसे ही शिवाजी महाराज ने कर लिया, तो शिवाजी महाराज के फाउंडेशन करने के बाद बहुत सारी घटनाएं घटी थी। तो इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा, लेक्चर बाय लेक्चर जाएंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। लेकिन आप लोग को एक और चीज बोलूंगा कि आप प्लेलिस्ट को चेक करते रहना, क्योंकि प्लेलिस्ट में आपके लिए बाकी सब्जेक्ट्स पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। साइंस का पूरा कंप्लीट हो चुका है, मैथ्स पूरा कंप्लीट हो चुका है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स जो है वो लगभग फिफ्टी परसेंट से ज्यादा हो चुका है। आप लोग के एग्जाम्स चल रहे हैं इस वक्त, तो कंटिन्यूस क्या करो आप लोग, वीडियो देखो, अच्छे से पढ़ाई करो और जितना अच्छे से मार्क्स लेके आओगे उतना अच्छा है दोस्तों। कंसेप्चुअल नॉलेज पे फोकस ज्यादा रहना चाहिए आप लोग का, ठीक है। तो स्वराज, जैसे मैंने बोला कि फाउंडेशन की महाराष्ट्र में हमारे फाउंडेशन ऑफ स्वराज किया, तो लेकिन ये स्वराज को एस्टैब्लिश करने के लिए शिवाजी महाराज को बहुत सारे पावर्स से लड़ाई करनी पड़ती है। अब कौन से कौन से पावर्स थे, ऑलरेडी हमारे इंडिया में बहुत सारे पावर्स का राज चल रहा था, जैसे कि आदिल शाही का राज चल रहा था, ठीक है ना, सिद्धि लोग का राज था, पोर्तुगीज लोग का राज था, मुगल्स पावर था। तो ये सभी पावर को कहीं ना कहीं उन्होंने ओवरकम किया, उनके साथ लड़ाइयाँ लड़ी, और कि इतना आसान नहीं था ये सब चीज करना, यानी बहुत ज्यादा मेहनत उनको करना पड़ा था। एंड जितने भी खराब से खराब परिस्थिति था, शिवाजी महाराज ने ब्रेवली, एकदम मतलब बोलते हैं ना, एकदम ब्रेव बन के, ब्रिलियंट बन के उन्होंने उसका सामना किया। घबराए नहीं वो, कि जैसे हम लोग कुछ डर लगता है तो हम डर जाते हैं, हम पीछे हट जाते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं किया। उनको जो स्वराज की एस्टैब्लिशमेंट करनी थी उन्होंने कर की दी और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने किया, और अपने इकलौते के दम पे, यानी कि खुद और उनके जो स्वराज में जो बहुत सारे मेंबर्स थे, उनके मिनिस्टर्स थे, उनके बहुत सारे सहयोगी थे, उनके ही हेल्प से कोई बड़े पावर के बिना फिर भी उन्होंने ये कारनामा जो है करके दिखाया, और उन्होंने स्वराज को सुराज्य में करके दिखाया एक तरीके से। और महाराज ने, शिवाजी महाराज ने बहुत सारे लोगों के भलाई के लिए काम किया, बहुत सारे फाउंडेशन रखे, मुगल से उनके फोर्ट्स को छीन के हमारे कब्जे में लाए, यानी कि स्वराज के कब्जे में लाया। तो ये सभी चीज़ बहुत ज़्यादा होने लगा और ये सब चीज़ के दौरान शिवाजी महाराज के ऊपर जान का भी खतरा बहुत था, डेंजर भी बहुत ज़्यादा आया। जैसे कि अफजल खान को भेजा गया था शिवाजी महाराज को मारने के लिए, एक मीटिंग फिक्स की थी, मैंने इसका स्टोरी सुनाया है आप लोग को, अगर आपको याद होगा कि कैसे अफजल खान शिवाजी महाराज को जब मिलने आया तो वो शिवाजी महाराज को धोखे से मारना चाह रहा था, लेकिन शिवाजी महाराज भी बहुत स्मार्ट थे, ब्रिलियंट थे, स्ट्रांग भी थे, तो उल्टा शिवाजी महाराज ने उनको मार दिया। तो ये अफजल खान का स्टोरी ऑलरेडी मैंने बताया है। फिर उसके बाद कैसे उनको पन्हाला फोर्ट में कैसे कैद कर लिया गया था, वो स्टोरीज बनाया था। फिर कैसे शाइस्ता खान आया था शिवाजी महाराज को मारने के लिए, वो हमने देखा था, अटैक कर लिया था। फिर कैसे आगरा के अंदर शिवाजी महाराज को कैद करके रखा गया था, वहाँ से कैसे उन्होंने एस्केप किया। और ये सभी चीज़ करने के बावजूद भी शिवाजी महाराज का कोई बाल भी नहीं बाका कर पाया। यानी कि एक तरीके से बोल सकते हैं कि शिवाजी महाराज इतने ब्रिलियंट थे, उनका लक भी साथ था और कहीं ना कहीं <laughs> बोलते हैं ना ईश्वर की कृपा भी थी उनके ऊपर कि जो हमारे दुश्मन थे, जो शिवाजी महाराज के जो दुश्मन थे, वो उनका कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं कर पाए। ये सब चीज़ आपने ऑलरेडी स्टोरी सुना हुआ है इस चीज़ के ऊपर, ठीक है। लेकिन इसके अलावा भी there are so many skills जो शिवाजी महाराज के अंदर था। सबसे पहला जो स्किल बहुत ही अच्छा जो माना जाता है उसके अंदर शिवाजी महाराज के अंदर था जो वो था दोस्तों ऑर्गेनाइजेशनल स्किल। अब ऑर्गेनाइजेशनल क्या होता है, जैसे कि आपको पता है कि हम हर चीज़ को क्या करते हैं, मैनेज करते हैं, हर चीज़ को मैनेज करते हैं और अकेले कोई काम नहीं हो सकता। जैसे कि अभी एग्जांपल के तौर पे मैं हमेशा मैं बोलता हूँ कि जब छोटी चीज़ें होती है तो हम अकेले कर पाते हैं, लेकिन जब चीज़ें बड़ी होने लगती है तो हमें कुछ लोगों के साथ में ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो जब मैं लाइक चैनल हमारा थोड़ा छोटा था तो मैं अकेला ही सब कुछ कर लेता था, लेकिन थोड़ा चैनल अभी बड़ा हो रहा है तो बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ रही है, तो बहुत सारे लोग को हमने रखने पड़ते हैं। तो अभी बहुत सारे लोग तो नहीं है, लेकिन फिलहाल में मेरा भाई जो है, छोटा भाई रोहन, जैसा मैंने आपको इंट्रोड्यूस करा दिया, व्लॉग चैनल पर व्लॉग भी डाल दिया है उसका, तो आप देख लेना जाके। लेकिन मेरे भाई को मैंने साथ में रख लिया है ताकि वो मुझे कुछ कामों में हेल्प कर सके, जैसे कि एडिटिंग वगैरह में हेल्प कर देता है, वीडियोज़ बनाने में, शूट करने में हेल्प हो जाता है, ठीक है ना, वीडियोज़ अपलोड करने में हेल्प हो जाता है। तो ये सब चीज़ के लिए हो गया, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे टीचर्स को भी हम लोग फ्यूचर में अपॉइंट करेंगे आगे जाके, सो that अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग अलग टीचर हो। जैसे कि आपको पता है कि शायद एक दो साल के अंदर न्यू सिलेबस आ जाए, ठीक है ना, आपका पूरा सिलेबस ही चेंज हो जाए, तो जब न्यू सिलेबस आएगा हमें दोबारा से न्यू वीडियो शूट करने पड़ेंगे, तो उसके लिए भी बहुत सारी प्लानिंग चल रही है। तो आप लोग बस साथ देना और वन मिलियन का जो माइलस्टोन है वो कंप्लीट करवा देना यार, तब तक शायद एक साल दो साल के अंदर हो जाएगा, आप लोग का सपोर्ट होना चाहिए, ठीक है। चलो वो सब बात बाद में करेंगे, लेकिन ऑर्गेनाइजेशनल स्किल की बात मैं वही बोल रहा हूँ कि शिवाजी महाराज के भी बहुत सारे सहयोगी थे जो उनको अलग अलग कामों में हेल्प करते थे। तो महाराज जो थे, सबसे पहले अगर मैं बात करूं, शिवाजी महाराज ने बहुत लोगों को इंस्पायर कर रखा था, क्योंकि क्या होता है कि जब कोई एक व्यक्ति खड़ा होता है तो उसके पीछे भी बहुत सारे लोग उनकी बातें सुन के इंस्पायर हो जाते हैं। तो शिवाजी महाराज ने ऐसे बहुत सारे लोगों को इंस्पायर किया था जो उनके आसपास थे, उनके आसपास बिलोंग करते थे। स्वराज को एस्टैब्लिश करने के लिए उनके पास बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशनल वर्क हो गया था और उनके पास ऑर्गेनाइजेशनल स्किल था कि कैसे वो चीज़ों को मैनेज करते थे, जो आसपास के लोग हैं उनको पहचानना, जैसे कि ये लोग हैं तो इनके अंदर एक गुण है, यानी कि ये बहुत ही बहादुर है तो इसको मैं अपनी टीम में लूंगा, ये बहुत ही अच्छा काम करता है तो इसको मैं अपनी टीम में लूंगा। तो ऐसे ऑर्गेनाइजेशनल स्किल यानी कि एक मैनेज करने का स्किल भी शिवाजी शिवाजी महाराज के अंदर बहुत ज्यादा अच्छा था। और यही लोग शिवाजी महाराज को ज्वाइन करके शिवाजी महाराज के एसोसिएट्स बन गए थे, यानी एक तरीके से फ्रेंड जैसे बन गए थे, ताकि शिवाजी महाराज के हर काम में वो मदद कर सके। और इसमें ना सिर्फ जान की रिस्क होती थी बल्कि बहुत ज्यादा खतरा भी होता था।
जैसे कि आपको पता है कि ऐसे बहुत सारे व्यक्ति है जो जिसने शिवाजी महाराज के लिए अपनी जान तक दे दी है, ठीक है ना। ऐसा मैं स्टोरी आपको सुनाऊंगा और बहुत सारे स्टोरी ऑलरेडी हमने जितने भी चैप्टर्स हमारे हुए हैं उसमें हमने बारी बारी से आपको बताया, लेकिन फिर भी आपको याद दिलाऊंगा कि ऐसे कौन कौन से लोग हैं। तो बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं स्वराज को एस्टैब्लिश करने के टाइम पर बहुत सारे लोग ने अपना क्या किया है, योगदान दिया है। किसी ने मारा है तो कोई खुद मरा है, ठीक है ना, किसी ने सेक्रीफाइस दिया है, किसी ने किसी को मारा है जाके ताकि हमारे दुश्मन खत्म हो जाए। तो ऐसे बहुत सारे किस्से हैं, जैसे जीवा माला महाला, ठीक है, उन्होंने बड़ा सैयद को मारा था, ठीक है ना। कब क्रिटिकल मोमेंट जब हुआ था, जब अफजल खान से वो मीटिंग करने के लिए गए थे शिवाजी महाराज, तो उस टाइम पे उन्होंने बड़ा सैयद को मारा था जीवा महाला ने। फिर शिवा काशी जो थे उन्होंने पन्हालगढ़ में शिवाजी महाराज का एकदम रूप धारण करके, रूप धारण करना मतलब शिवाजी महाराज जैसे बन ठन के गए थे ताकि उनको लगे कि ये शिवाजी महाराज है, और शिवाजी महाराज पीछे के रास्ते से निकल के बच के निकल गए थे। तो ये बहुत ही अच्छा एक इंसिडेंट है जब उनको कैद करके रखा था। फिर ऐसे बहुत सारे केस है, जैसे कि बाजी प्रभु देश पांडे, इन्होंने बहुत सारे बोलते हैं ना दुश्मनों को, एनिमी जो थे उसके फौज को अकेले के दम पे रोक रखा था ताकि शिवाजी महाराज वहां से निकल पाए और वो विशालगढ़ पहुंच पाए सेफली। फिर मुरारजी देश पांडे ने, उन्होंने पुरंदर फोर्ट को डिफेंड किया था अकेले के दम पे। तानाजी मालुसरे, ये नाम तो आपने सुना ही होगा क्योंकि इसके ऊपर एक मूवी बनी है, ठीक है ना, अजय देवगन सर की एक मूवी बनी है तानाजी करके। तो उसमें पूरा सीन दिखाया कि कैसे तानाजी मालुसरे ने कैसे वो जो फोर्ट था, ठीक है ना, कोंडाना फोर्ट था, उसकी रक्षा कैसे की, दुश्मनों से बचाया और अपनी जान की बाजी लगा दी, मतलब उनकी डेथ हो गई थी उसमें, लेकिन फोर्ट हम जीत पाए, मतलब किला हमारे कब्जे में आ पाया। तो ये सब बहुत सारे लोग हैं, ठीक है ना, इन्होंने पूरा सेक्रीफाइस किया। फिर हीरोजी फरजैंद हो गए, मदारी मेहतर हो गए, उन्होंने अपनी जान की बाजी लगा के शिवाजी महाराज को आगरा से निकाला था, एस्केप किया था। आगरा में जब शिवाजी महाराज को कैद करके रखा था वहां से उनको निकाला गया था, ठीक है ना। और ऐसे ही महाराज के बहुत सारे एसोसिएट ने, यानी उनके जो मददगार थे, उनके जो सहयोगी थे, उनके साथ में काम करने वाले लोग थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की, कहीं ना कहीं अपनी जान दे दी, किसी ने जान ले ली, लेकिन बहुत ज़्यादा हेल्प हुआ था। और शिवाजी महाराज शायद अकेले रहते तो बहुत सारी चीज़ नहीं कर पाते, क्योंकि टीम होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो शिवाजी महाराज को इतने बड़े बड़े महान व्यक्ति लोग का साथ मिला, तब जाके शिवाजी महाराज ने ये सब चीज़ और स्वराज की इस्टेब्लिशमेंट और स्वराज की जो बोलते हैं ना नींव रखी और बहुत आगे तक लेके जा पाए वो, ठीक है। फिर कान्होजी जब बीमार थे उस टाइम पे भी शिवाजी महाराज ने उनको बोला कि आप दवाइयाँ खाएं, मतलब एक तरीके से वो केयर भी करते थे। ऐसा नहीं है कि आप शिवाजी महाराज के लिए अगर कोई कर रहा है, ठीक है, तो आप ब्लाइंडली उसको कॉपी करोगे, लेकिन एक चीज़ ये होता है कि अगर आपके सहयोगी कुछ प्रॉब्लम में है तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप उनको हेल्प करें। तो जब कान्होजी जब बीमार थे वो टाइम पे शिवाजी महाराज उनको देखने जाते थे, ठीक है ना, और उनको कोई भी ट्रीटमेंट की जरूरत हो तो उस हिसाब से वो बताते थे। तो ये सभी चीज़ें होता था ऑर्गेनाइजेशनल स्किल में, मतलब इसीलिए शिवाजी महाराज को शायद आज के डेट का, मतलब जो कलयुग बोलते हैं ना, जो हम लोग आज का जो डेट बोलते हैं, इसमें सबसे बड़ा महान राजा माना जाता है, ठीक है। एक जमाना था जो सतयुग के टाइम पे भगवान श्री राम जो हम लोग बोलते हैं, ठीक है, वो भी जब धरती पे आए थे तो उनको सबसे बड़ा राजा माना जाता था। लेकिन आज का जो युग है, हम इंसानों लोग का जो युग है, उसमें सबसे बड़ा राजा हम शिवाजी महाराज को मानते हैं, और ये सच बात भी है क्योंकि उन्होंने ऐसा काम ही किया है, ठीक है, तो ये मानना भी चाहिए, बहुत ही अच्छा लगता है सुनने में, ठीक है। अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं अगला जो टॉपिक है हमारा वो है दोस्तों केयरिंग फॉर द रयात, ठीक है ना, केयरिंग फॉर रयात, कैसे वो रायत लोग को केयर करते थे। अब रयात का मतलब क्या होता है, रयत बोलो, इसका प्रोनाउंसिएशन बहुत लोग अलग अलग टाइप का बोलते हैं। तो रयत का एक्चुअल में मीनिंग होता है ना दोस्तों, या तो आप बोल लो नॉर्मल पीपल, आम जनता, नॉर्मल पीपल जो होती है ना, जो हम लोग बोलते हैं कि गांव में एक राजा होता है और बाकी प्रजा होती है जो आम जनता होती है, तो उसी को नॉर्मल पीपल बोलो, या फिर नॉर्मल पीजेंट्स या फिर फार्मर जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है, तो फार्मर्स टाइप हो जाएंगे। तो शिवाजी महाराज का सिर्फ ऐसा नहीं है कि उनको स्वराज एस्टैब्लिश करना है, क्योंकि वो राजा खुद थे, ठीक है ना। जब उनका राज्याभिषेक हो गया, जब वो राजगद्दी पे बैठ गए तो वो राजा हो गए, छत्रपति बन गए। तो राजा बनने के बाद उनकी जिम्मेदारी जो थी वो टुवर्ड्स आम जनता की भी थी, क्योंकि उनको भी देख रेख करना और उनकी भी देखभाल करके साथ ही में उनको प्रोटेक्ट करना, ये भी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। तो शिवाजी महाराज जब बहुत ज़्यादा डेंजरस सिचुएशन में होते थे तो वो अक्सर क्या करते थे, एक जिसको हम लोग बोलते हैं ना देशमुख, दे, देशमुख होता है। तो देशमुख नॉर्मली क्या होते हैं आपको पता होगा कि जो गांव के जो मेन मुखिया टाइप होते हैं ना वो देशमुख होते हैं, जैसे मैं आपको स्टोरी बताया था। तो वो देशमुख को हमेशा बोलते थे कि अगर फॉर एग्जांपल कि मैं कहीं दूर हूं या फिर है, तो आपको मैं एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहा हूं कि आप हमेशा क्या करोगे, ये जो गांव के लोग हैं या फिर जो फार्मर्स हैं इनकी देखभाल करोगे, उनकी ज़मीन की देखभाल करोगे, इनकी खेती करने में आपको हेल्प करना पड़ेगा और जो भी इनकी ज़रूरतमंद चीज़ें रहेगी वो आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो नॉर्मली शिवाजी महाराज जब स्वराज एस्टैब्लिश कर रहे थे तो महाराज ने बहुत सारे स्ट्रगल्स किए एनिमीज के अगेंस्ट में, क्योंकि देखो दुश्मन कई सारे थे और कौन व्यक्ति, कौन सा व्यक्ति दुश्मन है ये भी नहीं पता था। मतलब आज के डेट में तो हम लोग बोल सकते हैं ना कि ये मेरा दुश्मन है, लेकिन वो टाइम पे ऐसा था कि इतने सारे दुश्मन थे यार, पता भी नहीं चलता था। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती थी और बहुत सारे अलग अलग लोग इन्वेड कर रहे थे भारत में, यानी इंडिया में बहुत सारे अलग अलग देश से लोग आ रहे थे, मुगल्स थे, ठीक है ना, सल्तनत लोग थे, सुल्तनत जिसको बोलते हैं हम लोग, फिर ऐसे बहुत सारे लोग जो थे आ रहे थे लालच में इंडिया के ऊपर कब्जा जमाने के लिए, लेकिन शिवाजी महाराज वहीं के वहीं खड़े थे और डिफेंड कर रहे थे एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं। फिर जब शाइस्ता खान जब आया था, जब शाइस्ता खान का कैंपेन था, इसका स्टोरी ऑलरेडी हमने प्रीवियस चैप्टर्स में डिस्कस कर लिया है। तो शाइस्ता खान के जब टाइम पे आया तो शिवाजी महाराज ने देशमुख को ऑलरेडी बोल के रखा था कि अगर बाई चांस ऐसा कुछ होता है तो आपको बिंदास जाके फार्मर्स की हेल्प करनी है, आम जनता की हेल्प करनी है, और कुछ भी ऐसा ऊपर नीचे अगर होता है, सिचुएशन खराब होती है, तो आपको वहाँ पे खड़ा रहना है, ठीक है ना। तो शिवाजी जो देशमुख थे और शिवाजी महाराज ने बोल के रखा था देशमुख को कि आप हर गांव में जा जाके विजिट करो, सामने से लोगों से पूछो कि आपको क्या चीज़ की कमी है, आपको क्या चाहिए। ये सभी चीज़ जो है वो शिवाजी महाराज किसको बताते थे, देशमुख को बताते थे। क्योंकि देखो शिवाजी महाराज तो खुद नहीं जा सकते ना हाल चाल पूछने के लिए, क्योंकि वो एक राजा है और राजा तो चलो ठीक है, लेकिन उनके ऊपर खतरा भी है जान का, तो ये सब चीज़ होता था। लेकिन वही इसी चीज़ के लिए वो देशमुख जो थे वो उनको अपॉइंट किया गया था एंड देशमुख को ऐसा वो समझाते थे, बोलते थे, और उन्होंने देशमुख को बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज देके रखी थी। और शिवाजी महाराज ने बहुत सारे सोल्जर्स, बहुत सारे इनके ऊपर भी बहुत सारे काम करना शुरू कर दिया था। एंड साथ ही में ये देखते थे कि कोई भी मतलब गलत तरीके से ये रयात जो लोग होते हैं यानी फार्मर्स और पीपल जो आम जनता होते हैं, इनके ऊपर कोई तकलीफ ना है, ये सभी चीज़ वो बहुत अच्छे से देखभाल करते थे। तो इसीलिए ये टॉपिक है जिसका नाम है केयरिंग फॉर रायत। उनका केयर था, राजा होने के बावजूद, इतना बिजी होने के बावजूद, इतना बोलते हैं ना कि एक तरीके से पूरा लड़ाई का, युद्ध का माहौल होने के बावजूद भी वो केयर करते थे रैयत लोग का, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक भी आपको समझ में आ गया होगा। तो बस आज का लेक्चर यहीं पे मैं समाप्त करूंगा, क्योंकि देखो जैसे कि आप जानते हो कि मैं पहला लेक्चर हमेशा शॉर्ट बनाता हूं ताकि आप लोग को समझने में टाइम जाए कि ये चैप्टर किस बारे में। तो धीरे धीरे मैं आपको पढ़ाऊंगा ये चैप्टर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा सिलेबस बहुत ही अच्छा चल रहा है, बाकी सब्जेक्ट्स तो पूरा कंप्लीट है, हिस्ट्री ज्योग्राफी सिविक्स है वो भी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा कंप्लीट है आने वाले एक से दो महीने के अंदर, यानी कि आपका जो half term first term complete होगा तब तक तो हमारा पूरा सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चिंता नहीं करना है, प्लेलिस्ट को चेक करते रहना, बहुत सारी चीज़ मिल जाएगी। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूँ। जल्द आपके लिए लेक्चर नंबर टू लेके आऊंगा जिसमें आगे की चीज़ डिस्कस करेंगे। तो आज हमने क्या देख लिया कि आइडियल रूलर कौन थे, शिवाजी महाराज, उन्होंने क्या क्या कारनामा किया था वो सभी चीज़ बता दिया, कैसे उन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी, कैसे ये सब चीज़ हमने फ्लैशबैक में गए, उसके बाद उनका क्या ऑर्गेनाइजेशनल स्किल था, कैसे उन्होंने रैयत लोग का केयर किया, ये सभी चीज़ हमने डिस्कस कर लिया है। तो once again thank you so much for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है तो कमेंट करके बताना कि कैसा लगा है। पसंद आया, अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड दोस्तों को, रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर करो, बताओ स्टोरी के बारे में, बहुत ही अच्छा लगेगा उनको सुन के। और साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में कभी भी हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.